नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, बहुत लंबे समय के बाद एक बार फिर से सीबीआई की टीम सुशांत सिंह राजपूत के घर पर पहुंची। लेकिन दोस्तों, सीबीआई की टीम को सुशांत के घर में कैसे एक डेड बॉडी मिली है, यानी कि लाश, मैं आपको बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बहुत बड़ा खुलासा करने वाला हूं। दोस्तों, आपको बता दें, सुशांत के केस में आज भी सीबीआई की टीम चुप नहीं बैठी है, शांत नहीं बैठी है। सीबीआई की टीम आज भी सुशांत के केस को सुलझाने का हर संभव प्रयास कर रही है, क्योंकि सीबीआई को पता है गड़बड़ी तो हुई है। जी हाँ, सुशांत केस में गड़बड़ी तो हुई है, लेकिन केस तो तब सुलझेगा जब दोस्तों इसमें लगातार कार्यवाही की जाए। और सीबीआई को ये बात शायद अब समझ में आई है और सीबीआई की टीम अब लगातार कार्यवाही करने के लिए भी सुशांत केस में तैयार है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि सुशांत केस में कौन-कौन से बड़े सबूत मिले हैं। दरअसल दोस्तों, सीबीआई की टीम एक बार फिर से सुशांत के घर पर पहुंची तो दोस्तों कुछ कुत्ते जमीन को खोद रहे थे। अब सीबीआई को शक हुआ आखिर इसके नीचे क्या है, और जब कुत्तों ने पूरी तरह से ज़मीन को खोदा तो वहां पर दोस्तों कुछ ऐसा दिखा जिसे देखने के बाद सीबीआई की टीम भी पूरी तरह से हैरान रह गई, क्योंकि वहां पर दोस्तों एक बॉडी मिली। हालांकि ये बॉडी किसकी है दोस्तों, इंसान की है या फिर किसी बड़े जानवर की है या फिर क्या सुशांत की है, इसका अभी तरह से पुख्ता तर, पुख्ता तरह से इसकी रिजल्ट नहीं आया है। दोस्तों सीबीआई ने तुरंत ही इसकी डीएनए रिपोर्ट करवाने के लिए इसको लैब में भेज दिया है। अब जैसे ही इसकी जांच रिपोर्ट सामने आएगी तब मैं आपको बताऊंगा। आपको बता दें, सुशांत केस में आए दिन कोई ना कोई बड़ा खुलासा होता है और इसी कड़ी में ये एक और बड़ा खुलासा हुआ है, जिसके बाद लग रहा है कि सुशांत का केस अब किसी भी वक्त सुलझ सकता है और कातिल हमेशा के लिए जेल के पीछे जा सकते हैं। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।